Hello friend, welcome to new video. मैं VickyBarthwal और आज की न्यू वीडियो में बात करेंगे KTM की आर सी वन ट्वेंटी फाइव के बारे में। इस वीडियो में देखेंगे क्या-क्या फीचर्स हैं इस बाइक में, क्या इसका ऑन रोड प्राइस है, कितने कलर स्कीम्स में ये आती है और क्या-क्या चेंजेस हुए हैं old K T M R C one twenty five में। साथ ही साथ देखेंगे कि आपको ये बाइक लेनी चाहिए या फिर यामा की आर वन फाइव लेनी चाहिए जो वी फोर अभी अभी लॉन्च हुई है। वीडियो को शुरू करने से पहले आपके भाई की आपसे एक रिक्वेस्ट है, प्लीज़ मेरे लिए अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को रेड कलर का बटन दबा के सब्सक्राइब कर दें, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दें। बात करें K T M R C one twenty five की तो इसका जो ऑन रोड प्राइस है दिल्ली में वो है दो लाख छः हज़ार चार सौ सैंतीस रुपये, मतलब आप दो लाख सात हज़ार मान सकते हैं ऑन रोड प्राइस दिल्ली में। आपके स्टेट में ये डिफरेंट हो सकता है क्योंकि वहाँ के आर टी ओ वगैरह डिफरेंट होते हैं। आप मुझे अपने स्टेट का नाम बता दें, मैं आपको बता दूंगा कि आपके स्टेट में इसका ऑन रोड प्राइस अभी कितना है। इसके जो कलर ऑप्शन है वो दो कलर ऑप्शन है, एक है सेरामिक वाइट और दूसरा है डार्क ग्लेवेनो। ये जो है कैरम सेरामिक वाइट कलर है और सबसे पॉपुलर, सबसे हाईएस्ट सेलिंग कलर जो है वो यही है। अब बात करते हैं R T R C one twenty five में क्या क्या चेंजेस हुए हैं। एक तो इसका फेयरिंग कंप्लीट चेंज हो गई है, दूसरा इसका सीटिंग सेटअप, टेल लाइट, मतलब मोस्टली इस कम इसमें सारी चीज़ें कंपनी ने चेंज कर दी हैं। आपका अगर बजट कम है और आपको क्या कहते हैं पेट्रोल की माइलेज ज़्यादा चाहिए तो आप 200 ना लेके 125 ले सकते हैं। लुक एकदम सेम है, बस इसमें 125 की बैजिंग जाती है। हाँ, इंजन वाइज वो ज़्यादा पावरफुल है, लेकिन अगर आपके लिए लुक मैटर करता है, मैटर करता है परफॉर्मेंस ज़्यादा नहीं, तो आप ये भी ले सकते हैं। आप अपना स्टिकर वगैरह चेंज करा सकते हैं, उसके बाद 200 जैसी ही लगेगी। इसका direct competition R one five से आता है। आर वन फाइव एक, एक भी sports fairing full fairing bike है और ये भी फुल फेयरिंग बाइक है। दोनों ही बाइक अच्छी है अपने अपने सेगमेंट में। और जो के टी एम लवर हैं वो के टी एम की तरफ ही जाते हैं, चाहे आर वन फाइव आए चाहे कोई सी भी आए, क्योंकि इसका जो कलर कॉम्बिनेशन है, जो रोड में जो अपील है वो एक अलग ही है। अब बात करते हैं स्पेसिफिकेशन की। सबसे पहले आपको इस फ्रंट में आपको हेलोजन हेडलाइट मिल जाती है बड़ी सी और ट्रांसपेरेंट विंडशील्ड है। इस बार आपका पूरी पूरी फेयरिंग फ्रंट से ट्रांसपेरेंट है और जो इंडिकेटर्स हैं पहले आपके मिरर में आते थे, लेकिन अब फेयरिंग में ही साइड में मिरर दे दिए हैं, एलईडी आपके इंडिकेटर्स हैं। मिरर आप चेंज कर दिए हैं और ये जो मिरर है काफ़ी अच्छे सूट कर रहे हैं इसमें। और मैं आपको एक चीज़ बता रहा हूँ, आपको वीडियो में और फोटो में ये बाइक इतनी अच्छी नहीं लग रही होगी, अट्रैक्टिव लग रही होगी, लेकिन आप एक बार शोरूम में जाकर विजिट ज़रूर करें। ये बाइक देखने में पहले से और ज़्यादा अच्छी हो गई है और अपीलिंग हो गई है। अब बात करते हैं इसके ब्रेक व्हील एंड सस्पेंशन की। इसको सेफ्टी फीचर को देखते हुए इसमें आपका स्विचेबल ए बी एस है और आप इसमें डुअल चैनल ए बी एस तो है ही, साथ ही साथ फ्रंट में जो डिस्क है उसका साइज़ है तीन सौ बीस एम एम और रियर के डिस्क का साइज़ है दो सौ तीस एम एम। फ्रंट में फोर पिस्टन कैलिपर है और सत्रह इंच के व्हील साइज़ है। फ्रंट टायर आपका सौ सत्तर आठ सत्रह का है और रियर आपका एक सौ पचास साठ सत्रह का टायर है। ट्यूबलेस टायर है, रेडियल टायर्स हैं, काफ़ी अच्छे टायर है। सस्पेंशन की बात करें तो डब्ल्यू पी एपेक्स के फ्रंट के सस्पेंशन है और रियर का W P Apex monoshock suspension है।
के अपने सॉकर्स खुद बनाती है और काफ़ी अच्छे सॉकर्स इनके होते हैं। अब बात कर लेते हैं इसके मीटर कंसोल की। मीटर कंसोल इसका फुल्ली डिजिटल मीटर कंसोल है। इसमें आपको ओडोमीटर, आपका speedometer, tachometer, speed meter, low fuel indicator, low oil indicator और shift light, kill switch, clock वगैरह सारी चीज़ें, जितनी भी चीज़ें होती हैं सब मिल जाती हैं। साथ ही साथ बड़ा सा इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर है जो देखने में काफ़ी अच्छा है। वहीं पर ही हैंडल बार इसका क्लिप ऑन हैंडल बार है जो कि एडजस्टेबल हैंडल बार है। यहाँ पे आपका इंजन किल स्विच का बटन है, स्टार्ट का बटन है और इधर की तरफ आपका low beam, high beam indicator और हॉर्न का स्विचेस हैं। टैंक कुछ ग्लॉजी कलर में, ट्विन कलर कॉम्बिनेशन में, जो देखने में काफ़ी अच्छा है और टैंक काफ़ी मस्कुलर है। अब बात करते हैं इसके इंजन और परफॉर्मेंस की। इसके अंदर आपको 124 सीसी का इंजन मिल जाएगा जो कि पावर देता है चौदह पॉइंट पचहत्तर एम बी एच पी की टॉप और टॉर्क देता है बारह न्यूटन मीटर का। Single cylinder liquid cooled engine है, छः गियर हैं, तो गियर ज़्यादा होने से क्या होगा, आपकी रेस और आपकी एक्सेलरेशन काफ़ी अच्छी हो जाएगी। फ्यूल इंजेक्शन टेक्नोलॉजी है, साढ़े तेरह लीटर का टैंक है, डेढ़ लीटर रिजर्व में रखना पड़ेगा और एवरेज चालीस बयालीस की आराम से निकल जाएगी क्योंकि एक सौ पच्चीस सीसी की बाइक है तो आराम से निकल जाएगी। सीट की बात करें तो सीट कंपनी ने एकदम ही चेंज कर दी है। पहले एक सीट की प्रॉब्लम थी कि कुशनिंग नहीं थी, लेकिन इस सीट में कंपनी ने काफ़ी अच्छी पैडिंग करी है, सीटिंग काफ़ी अच्छी है। पिलियन के लिए तो मैं अभी भी बोलूँगा कि इतनी कंफर्टेबल बाइक नहीं है क्योंकि ये स्पोर्ट्स बाइक है तो इतनी पिलियन के लिए अच्छी नहीं होती है, लेकिन हाँ राइडर के लिए काफ़ी अच्छी है। राइडर के लिए जो पोस्चर निकलता है वो काफ़ी एग्रेसिव निकलता है। पिलियन के लिए पीछे ग्रैब रेल दे रखी है, स्प्लिट ग्रैब रेल ब्लैक कलर की, साथ ही साथ फुट रेस्ट दे रखे हैं। और इस बार जो सीट का जो कवर है वो लेदर है, वो डिफरेंट कलर का है और फुट रेस्ट है, साड़ी गार्ड दे रखी है। पीछे आपका टायर अगर दे रखा है बड़ा सा, जिससे कि आपके कीचड़ वगैरह प्लेन के ना आए। टेल लाइट दे रखी है एलईडी, और टेल लाइट जो है पीछे वो भी एलईडी है और डिफरेंट कर दी है। रिफ्लेक्टर नंबर प्लेट लगाने की जगह दे रखी है, साथ ही साथ नंबर प्लेट के ऊपर आपकी एलईडी लाइट दे रखी है। वारंटी कंपनी इसमें आपको दो साल और तीस हज़ार किलोमीटर की वारंटी देती है जो भी पहले आती है। रेयर लुक कुछ इस तरीके का है, मोनोशॉक सस्पेंशन दिखते हैं वाइट कलर के और ऑरेंज कलर के आप इसके एलॉय व्हील्स हैं जो कि एक पेटेंट है, के की पहचान है। और साइड लुक कुछ इस तरीके से आता है इस बाइक का। आप मुझे कमेंट करके बताएँ कि आपको ये बाइक कैसी लग रही है इस 125 सीसी में। साथ ही साथ इसका डायमेंशन की बात करें तो इसका व्हील बेस तेरह सौ इकतालीस एम एम है और ग्राउंड क्लियरेंस एक सौ अट्ठावन एम एम की है। ओवरऑल बाइक काफ़ी अच्छी है इस प्राइस रेंज में। मेरे हिसाब से 125 सीसी के अंदर आप फुल फेयरिंग अगर आप स्पोर्ट्स बाइक देख रहे हैं तो आपको इस बाइक को एक बार जाकर ज़रूर देखना चाहिए। लेने से पहले आप कोई सी भी बाइक लेने चाह रहे हैं, बाकी आपके ऊपर है आप कौन सी बाइक लेते हैं। होप मैंने वीडियो में सारी चीज़ें कवर कर ली हैं। फिर भी अगर आपके कोई डाउट है इससे लेके या आर वन फाइव से लेके या किसी और बाइक से रिलेटेड, आप मेरे को कमेंट कर दें, मैं कमेंट बॉक्स में आपके आंसर कर दूंगा कि आप, आपके जो भी क्वेश्चन होंगे उसके। होप वीडियो अच्छी लगी है। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दें और अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, safe riding, always wear helmet while riding. धन्यवाद, बाय बाय।